बांगलादेश में अंतरिम सरकार का गठन हो गया है इसके बावजूद बांगलादेशी नागरिक अवैध रूप से भारत में प्रवेश करने की लगातार नाकाम कोशिशे कर रहे हैं मंगलवार शाम पुलिस के अधिकारियों ने अगरतला रेलवे स्टेशन से 16 बांगलादेशी नागरिकों को हिरासत में लिया है बताते चलें पकड़े गए व्यक्तियों में 13 पूरुष और 3 महिलाएं शामिल है हालांकि पकड़े गए लोगों में से 3 गैर कारूनी गतिविधियों में शामिल बताया जा रहे हैं सानिय पुलिस ने पकड़े गए लोगों को हिरासत में ले लिया है साथ ही अगरतला सरकारी रेलवे पुलिस स्टेशन में विभिन कानूनी धाराओं के तहत मामला भी दर्ज किया गया है और इन्हें अदालत में पेश किया जाना है